अगर दोस्तों आप एयरटेल डिजिटल टीवी को यूज़ करते हो, ऐसे में एयरटेल डिजिटल टीवी का स्टैंडर्ड डेफिनेशन का सेटअप बॉक्स हो तो आप कैसे कनेक्ट करोगे आपका कोई भी crt tv में। यहाँ पर एक crt tv है और एयरटेल डिजिटल टीवी का standard definition set top box है, जिसमें कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम्स हो गया। इस कनेक्शन को सही करेंगे और साथ में ये भी जानेंगे एयरटेल डिजिटल टीवी का standard definition set top box आप कैसे कनेक्ट करोगे किसी भी crt tv के साथ में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संजय। चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब करके साथ में नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मेरा इस चैनल पर ऑलवेज आपको TV and DTH related videos का अपडेट मिलते रहता है। सो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते और जानते हैं एयरटेल डिजिटल टीवी को standard definition set top box को कैसे कनेक्ट करोगे आप किसी भी crt tv के साथ में। दोस्तों यहाँ पर कुछ जैक का ज़रूरत होगा, जैसे कि थ्री आर सी लीड का ज़रूरत होगा, यानी कि एवी केबल का। अगर आपको एक ओरिजिनल क्वालिटी एवी केबल चाहिए देन दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यहाँ से जाके आप परचेस कर सकते हो, क्योंकि एवी केबल जितना सही क्वालिटी का होगा पिक्चर्स क्वालिटी में उतना निखार आएगा, इतना बढ़िया पिक्चर्स क्वालिटी आपको मिलेगा। साथ में दोस्तों अगर आप एयरटेल डिजिटल टीवी का एक नया कनेक्शन लेना चाहते हो दोस्तों, देन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप परचेस कर सकते हो। सिक्स मंथ का फ्री वाला कनेक्शन भी आपको मिल जाएगा, या फिर वन मंथ का सब्सक्रिप्शन के साथ आपको कनेक्शन लेना है तो भी मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इस कनेक्शन को आप कैसे करोगे।
तो दोस्तों ये है एयरटेल डिजिटल टीवी का standard definition set top box और ये एक crt tv में कनेक्ट कर रखा है मैंने। तो चलिए जानते हैं इसका कनेक्शन कैसा होगा। अगर आपसे कोई गलती हो गया कनेक्शन में तो आप कैसे सही कर पाओगे। तो सबसे पहले हमें इसका कनेक्शन का बैक साइड में यहाँ पे चेक करना है। तो यहाँ से देखिए ये पावर अडेप्टर का है, जिससे अपना सेट टॉप बॉक्स को पावर सप्लाई मिलेगा, और ये वाला केबल जो है अपना डिश एंटीना से आके यहाँ पर कनेक्ट होगा। ठीक है, ये दो कनेक्शन आपको बिल्कुल सही जोड़ देना है। अब देखें यहाँ से ये वाला कनेक्शन में ज़्यादातर मिस हो जाता है आपको कनेक्ट करने में। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम पीला को जो येलो वाला जैक है ना, इस पर येलो पे डालेंगे, फिर रेड वाला को रेड पे डालेंगे और सफ़ेद वाला को सफ़ेद पे डालेंगे। जैक पे जिस तरह से कलर आपको मार्किंग किया हुआ है, ठीक उसी टाइप से सेट टॉप बॉक्स का बैक साइड में भी कलर मार्किंग किया हुआ है, उसी को मिला के डाले। पावर अडेप्टर डाल दे पावर सप्लाई के लिए। ठीक है, यहाँ से हो गया अपना कनेक्शन कंप्लीट। अभी हम क्या करना है, टीवी का साइड पे कनेक्शन को चेक करना है। यहाँ से अपना जो सेट टॉप बॉक्स से कनेक्शन सही कर लिया हमने, और इसी जैक को ठीक अपोजिट साइड को टीवी का बैक साइड में या फिर साइड पे रहेगा। इस टीवी का साइड पे है, बाकी का बैक साइड पे होता है। तो यहाँ से देखिए येलो का साथ येलो, रेड के साथ रेड और वाइट के साथ वाइट मिला के डाल दे। और यहाँ से डालने के बाद आपने यहाँ से ए बी ऑप्शन रहेगा आपका टीवी का सामने, देखिए टीवी ए बी, इसे सिलेक्ट करें। ठीक है, तो यहाँ से मैंने ऑलरेडी सिलेक्ट कर रखा है, तो आपको अगर नहीं आ रहा है तो सिलेक्ट करें। तो कभी कभार जैक का इशू से ये प्रॉब्लम्स होता है, जैक भी एक बार चेक कर ले।
और यहाँ से एक बार क्या आ रहा है देखिए, एरर कोड टू आ रहा है, यानी कि अपना डीजी कार्ड जब भी एरर कोड टू आए डीजी कार्ड को एक बार निकाल ले, निकाल के अच्छी तरह से साफ करके दोबारा डाल दे, आपका एरर कोड टू वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ से अपना ये प्रॉब्लम्स हो चुका है सॉल्व। ये सिंपल सा कनेक्शन है, एकदम सिंपल। कैसे सेट टॉप बॉक्स को कनेक्ट करते हैं crt tv के साथ, ये जाना हमने इस वीडियो में। एयरटेल डिजिटल टीवी का किसी भी standard definition set top box कैसे crt tv के साथ कनेक्ट करोगे ये जाना है। तो वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों वीडियो का एक लाइक कीजिएगा। और यहाँ से आप देख सकते हो standard definition set top box है अपना एयरटेल डिजिटल टीवी का। और दोस्तों अगर आपको नया कनेक्शन चाहिए देन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से परचेज कर सकते हो। मिलते हैं फिर से एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।